Hello everyone, this is Mayank and आपका एक बार फिर से मेरे वीडियो लेक्चर में स्वागत है। आपको मैं खुशखबरी तो पहले दे दूं, आपकी खुशखबरी ये है कि ये हमारी Motion जो चैप्टर है इसके बाद, इस लेक्चर के बाद ख़त्म हो जाएगी। समझ गए? मतलब इस लेक्चर के बाद हमारा Motion chapter complete, fully complete हो जाएगा। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, देखो मैंने पहले ही आपको Ncert के जो बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन हो सकते थे ना Ncert के, वो मैंने करा दिए हैं। Ncert के आप ले एक एक्सरसाइज के भी मैंने क्वेश्चन करा दिए हैं। एंड जो क्वेश्चन है ना, मैं देखा, मैं अलग से क्वेश्चन बनाने वाली वीडियो बनाने वाला था, लेकिन जब सारे क्वेश्चन है ना मैंने करा दिए। अगर आप थोड़ा भी सिंसियर स्टूडेंट हो, अगर आप थोड़ा भी जानते हो, तो डेफिनेटली आप उसको आगे कर ले जाओगे, ठीक है। कुछ कुछ क्वेश्चन ही बच गए हैं, बाकी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करा ही दिए हैं। तो बच्चे खुद से भी तो मेहनत करो यार। तो ये क्या है ना, Circular motion है ना, ये Motion चैप्टर की लास्ट क्या है वीडियो है। इसके बाद जो है ना Motion चैप्टर अपना कंप्लीट हो जाएगा। एंड ये है ना बेसिक सी लेक्चर होगी, बहुत आसान सा Circular motion है। आपके क्लास में ज़्यादा दिया हुआ भी नहीं है। देखो Circular motion के ना हाई फाई concept भी होते हैं, लेकिन आपके क्लास में है ना जो, ठीक है, आपके जो 9th स्टैंडर्ड में इसकी कुछ खास वैल्यू भी नहीं है, कुछ दी हुई भी नहीं है। तो मैं जितना दिया हुआ है ना उतना तो पढ़ाऊँगा ही, उससे थोड़ा लेवल ऊपर ले जाने की भी कोशिश करूँगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन है जनरली इस, इस मतलब इस लेक्चर में एक ही क्वेश्चन लूँगा और वही सफिशियंट है। वैसी टाइप के न्यूमेरिकल आने वाले हैं बच्चे, तो मैं क्यों जबरन का इसमें न्यूमेरिकल, मतलब आपको जबरन का अंदर के concept में जैसे ओमेगा होती है, एंगुलर एक्सेलरेशन, ये सब के जो झांसे में आपको नहीं डालूंगा, ठीक है। सिंपल सा लेक्चर होने वाला है, एकदम शॉर्ट एंड स्वीट, आपको बहुत मज़ा आएगा डेफिनेटली। तो आपने मेरे प्रीवियस प्रीवियस लेक्चर देखे हैं ना, देखो नौवां लेक्चर आ गया, एंड नौवां एंड आइडियली बोलूँ ना तो ये इसकी फोर्टीन्थ लेक्चर है। फोर्टीन्थ लेक्चर कैसे, क्योंकि पहले तो मैंने scalar and vector quantity, physical quantity सारे कराए, फिर Motion के लेक्चर कराए, ठीक है। Motion के चार एक्सेलरेशन, मतलब चार वीडियो मैंने एक्सेलरेशन तक करे। एंड एक्सेलरेशन के बाद जब ग्राफ पढ़ने वाले थे उसके पहले मैंने आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है, जो कि बेसिक यूज होता है, ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है, एंड स्लोप के बारे में आपको नॉलेज दिया, स्लोप के बारे में बताया। एंड उसके बाद हम लोगों ने ग्राफ्स के बारे में पढ़ा, ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन करे, और इक्वेशंस ऑफ Motion की भी वीडियो लाया मैं, एंड उसको भी मैंने फिनिश कर दिया, ठीक है। तो यही है कि ये है ना जो ये वीडियो है, ये 9th वीडियो, ये Circular motion है, एंड ये हमारी Motion चैप्टर की लास्ट वीडियो है। इसके बाद हम एन एल एम स्टार्ट करेंगे, Newton's law of motion, and उसके बाद है ग्रेविटेशन। ये है ना दो यूनिट बच गए, ये दो यूनिट आपके के इस मतलब फर्स्ट टर्म में है, Cbse के फर्स्ट टर्म के सिलेबस में है। तो डेफिनेटली ये बड़ी चैप्टर थी बच्चे, ये बड़ी चैप्टर थी। एंड एन एल एम है ना, एन एल एम में केवल तीन चार concept हैं, एंड ग्रेविटेशन तो और भी छोटा यूनिट है। तो आप समझ रहे हो ना, आपका बड़ा पोर्शन ख़त्म हो गया है। नोट वोट बना रहे हो या नहीं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो सिंपल सी बात है, जैसे कि अगर हमें मूव करना है ना, मूव करना है मान के चलो, तो हम अलग अलग, जैसे हम लोग लोगों ने जितना भी अभी concept पढ़ा ना पीछे, एक्सेलरेशन, एवरेज वेलोसिटी, ये स्पीड, डिस्प्लेसमेंट, सब हम लोगों ने स्ट्रेट लाइन के ऊपर कंसीडर करके पढ़ा। तो हम लोगों ने मेनली बोलूँगा ना तो हमने वन डी Motion ही स्टडी किया अभी तक, हमने वन डायमेंशन Motion स्टडी किया। लेकिन हम लोग क्या है ना, अभी हम लोग टू डायमेंशन के ऊपर कदम रख रहे हैं। देखो टू डायमेंशन Motion में ना जनरली ये है Circular motion होता है, एक प्रोजेक्टाइल Motion होता है। प्रोजेक्टाइल Motion कुछ ऐसा होता है, ठीक है, जैसे आपने एक पत्थर को ऐसे फेंका, ठीक है, एक पत्थर को ऐसे फेंका तो वो सर्कुलर में थोड़ी नहीं जाता है, वो ऐसा कर्व बना के जाता है, एक पैराबोला टाइप का बना के जाता है ना। जैसे यहाँ से आपने पत्थर को थ्रो किया तो ये इधर जाएगा ऐसे, ठीक है, ठीक है, समझ गया ना। तो यही है ये प्रोजेक्टाइल Motion. लेकिन खुशी की बात यह है कि प्रोजेक्टाइल Motion आपको अभी नहीं पढ़नी है, प्रोजेक्टाइल Motion आपके इलेवेंथ क्लास में है, उसके पहले जिक्र भी नहीं होता तो मैं डिस्कस भी नहीं करूँगा। देखो वही सिंपल सी बात है वही कि ये जैसे सी से कोई बॉडी स्टार्ट करना चलना शुरू की रेक्टेंगुलर पाथ पे ऐसे, तो ये क्या दिखा रहा है आपको, ये रेक्टेंगल पाथ पे मतलब रेक्टेंगुलर ट्रैक पे चल रही है। एंड उसी की अगर मैं साइड थोड़ी बड़ा कर बड़ी कर दूँ ना तो ये हेक्सागोनल ट्रैक हो गई, मतलब सिक्स साइड हो गई। तो इसमें क्या चल रही है ना, ये देखो यहाँ पे एक डायरेक्शन थी, एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में चली, फिर यहाँ पे एक डायरेक्शन चेंज हो गया, यहाँ पे एक डायरेक्शन चेंज हो गया, यहाँ पे एक डायरेक्शन चेंज हो गया, चार जगह डायरेक्शन चेंज हुई। एंड यहाँ पे देखो यहाँ पे छः साइड है तो छः जगह डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। एंड ये है ये है आपका ऑक्टाहेड, मतलब ऑक्टागोनल है ना, ऑक्टाहेड्रल, वो दरअसल मैं केमिस्ट्री वाले में घुस जा रहा था, ठीक है। तो ये क्या है, ऑक्टागोनल शेप है, तो इसमें क्या है, एट जगह इसकी साइड चेंज होगी। लेकिन सर्कल के बारे में क्या कहना है बच्चे आपका, सर्कल में जैसे सर्कल है ना, तो सर्कल में तो हर पॉइंट पे, हर पॉइंट पे उसकी क्या होगी, डायरेक्शन तो बच्चे चेंज होगी ना। देख लो ना, खुद ही देख लो, इसमें जो है ना इस साइड को बड़ा बड़ा करते छोटा छोटा, मतलब जो ये है ना, ये जैसे एट साइड वाली थी तो इसको और एकदम एकदम स्मॉल स्मॉल पार्ट में छोड़ छोड़, मतलब छोटा कर करके कर करके कर करके हमने सर्कल जनरेट कर दिया। तो सर्कल में अगर कोई बॉडी मूव करेगी ना तो उसकी क्या होगी, उसकी हर पॉइंट पे क्या होगी, आपकी डायरेक्शन चेंज होगी, ठीक है, समझ गए ना कि मतलब वेलोसिटी चेंज होगी, सिंपल सी बात, डायरेक्शन चेंज होगी। अब चलो आगे मूव करते हैं। सिंपल सा लेक्चर है यार, कोई हाई फाई concept नहीं है। देखो Uniform Circular motion के बारे में आपको पढ़ना है। अब यूनिफॉर्म से आप पहली बात तो समझते क्या हो, Uniform Motion से आप समझते क्या हो, आप सिंपल सी बात मेरे को बताओ। यूनिफॉर्म मतलब कि ये होता है ना सिंपल, जैसे यूनिफॉर्म मैं बोल दूँ, यूनिफॉर्म स्पीड टाइप बात कर दूँ तो यूनिफॉर्म स्पीड मतलब कि ये होता है कि it travels equal distance in equal interval of time. तो इसी का यूनिफॉर्म सर्कुलर, केवल सर्कुलर पाथ ऐड कर देना है आपको, तो इसमें कोई हाई फाई concept थोड़ी ना है। When a body travels equal distance in equal interval of time, ठीक है, it is called, then it is called, क्या लिखा है, Uniform Circular motion. मतलब कि अगर सर्कुलर ट्रैक पे कोई बॉडी इक्वल डिस्टेंस, इक्वल देखो डिस्टेंस है ना, डिस्टेंस, अब इस पे मत जाना, डिस्प्लेसमेंट पे मत जाना, डिस्टेंस, डिस्टेंस मतलब लेंथ, सिंपल सी बात, कोई सी भी लेंथ अगर वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल लेंथ ट्रैवल करती है तो वही ना सिंपल सा कि वो हो जाएगा Uniform Circular motion. मतलब सर्कुलर ट्रैक पे मूव तो कर रही है लेकिन बराबर बराबर डिस्टेंस, बराबर बराबर इंटरवल ऑफ टाइम में ट्रैवल कर रही है। तो अगला इसका क्या है, अगला इसका फॉर्मूला मतलब सॉरी अगला इसका डेफिनेशन सिंपल सी बात यह है कि when an object travels in a circular path with a constant speed. मतलब कि सिंपल सी बात, जैसे कि स्पीड क्या होती है, speed is equals to distance upon time होती है, होती है ना। अब आपको बोला कि यूनिफॉर्म है तो यूनिफॉर्म है तो सेम डिस्टेंस, जैसे टू मीटर है एक सेकंड में चल रही है, अगली टू मीटर भी एक सेकंड में चलेगी, अगली टू मीटर भी एक सेकंड में चलेगी। सिंपल सी बात है ना, मतलब कि यूनिफॉर्म स्पीड लिख दी है। सिंपल सी बात, when an object travels in a circular path with a constant speed, समझ रहे हो ना, मतलब कांस्टेंट स्पीड से जब कोई सर्कुलर ट्रैक पे मूव करेगी तो वो क्या हो जाएगा, Uniform Circular motion. यूनिफॉर्म क्योंकि, क्योंकि बराबर बराबर लेंथ बराबर बराबर इंटरवल ऑफ टाइम में चलेगी। सिंपल सी बात, समझ में आ गया ना। अब देखो इस पे मेन समझने वाला चीज़ है ना कि motion in a circular path is always accelerated even though speed is constant. अब आपको कुछ समझ पड़ा क्या, क्या because direction of motion changes continuously. मतलब सिंपल सी बात है, जैसे कि सर्कुलर ट्रैक है, सर्कुलर ट्रैक है तो मैंने आपको एक्सेलरेशन क्या बताया है, एक्सेलरेशन तभी जनरेट होगा, तभी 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 जनरेट होगा जब क्या हो, वेलोसिटी में चेंज हो। अब वेलोसिटी में चेंज हो, एंड जान रहे हो ना कि अब ये जैसे सर्कुलर ट्रैक पे मूव कर रही है ऐसे, तो इसके यहाँ भले तो कांस्टेंट स्पीड है, कांस्टेंट स्पीड, एंड आप जान रहे हो ना बच्चे कि स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है, स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है, तो इसको केवल किसी किससे किससे मतलब है, केवल मैग्नीट्यूड से मतलब है, इसके डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं। लेकिन जो अपनी वेलोसिटी है ना बच्चे, ये वेलोसिटी जो होती है ना, ये वेलोसिटी है आपकी वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है, ये वेलोसिटी आपकी वेक्टर क्वांटिटी है। तो माना कि इसका मैग्नीट्यूड तो हर जगह सेम रहेगा, two metre per second, two metre per second, two metre per second, two metre per second, हर पॉइंट पे सेम रहेगा, लेकिन बच्चे डायरेक्शन तो हर जगह चेंज हो रहा है ना। देखो ऐसे, अभी ऐसे, मतलब ये टेंड कर रही है, अभी इधर मूव करना चाह रही थी, थोड़ी देर बाद इधर मूव करना चाह रही थी, थोड़ी देर बाद इधर मूव करना चाह रही थी, थोड़ी देर बाद इधर मूव कर रही, फिर यही जनरेट हो जाएगा आपका सर्कल। कोई हाई फाई concept नहीं, एकदम आसान है। तो समझ गया ना कि वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या है ना, हर पॉइंट पे चेंज हो रही है, हर पॉइंट पे चेंज हो रही है। तो हम क्या बोलेंगे कि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो वेलोसिटी दो तरह से चेंज हो सकती है, या तो उसकी मैग्नीट्यूड चेंज हो जाए, या तो उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाए, या तो दोनों चेंज हो जाए, कोई दिक्कत क्या। तो इसमें तो देखो मैग्नीट्यूड जो है ना, मैग्नीट्यूड मतलब नंबर जो है ना वो तो फिक्स है, लेकिन डायरेक्शन क्या है ना, डायरेक्शन हर पॉइंट पे चेंज हो रही है। हर पॉइंट पे जब डायरेक्शन चेंज हो रही है वेलोसिटी की, हर पॉइंट पे जैसे बॉडी कोई मूव कर रही है ना सर्कुलर ट्रैक पे ऐसे, तो हर पॉइंट पे अगर उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है तो हम क्या बोल देंगे, वेलोसिटी चेंज हो रही है, ठीक है, वेलोसिटी चेंज हो रही है। तो सिंपल सी बात, इसके यहाँ एक्सेलरेशन होगा। मैंने एक्सेलरेशन के वीडियो में भी इसको एक्सप्लेन किया था आपको कि वेलोसिटी अगर हर पॉइंट पे चेंज हो रही है ना, तो ये क्या हो जाएगा, इसके यहाँ एक्सेलरेशन होगा, एक्सेलरेशन होगा। पूरे Circular motion में क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है। एंड ये पहली बात कि ये कि ये तो टू डी Motion है ना, हम टू डी Motion के बारे में स्टडी कर रहे हैं, समझ गए ना। Motion in a circular path is always accelerated, ये हमेशा एक्सेलरेटेड होगा इवन दो स्पीड कांस्टेंट है, because direction of motion changes continuously. क्योंकि डायरेक्शन जो है ना, Motion की डायरेक्शन है, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट Motion कर रहा है, मूव कर रहा है, तो उसकी डायरेक्शन तो कंटिन्यूसली चेंज हो रही है ना। अभी ऐसे मूव करना चाह रही थी, थोड़ी देर में ऐसे मूव करना चाहेगी, मतलब टेंडेंसी देखो, टेंजेंट वाला खींच दो, टेंजेंट, अब टेंजेंट क्या होता है देखो, सिंपल सी बात ऐसे है ना, एक पॉइंट से जो टच करता हुआ जाए टेंजेंसली, तो ये होता है आपका टेंजेंट। सिंपल सी बात समझ गए ना, ये सर्कल को एक पॉइंट पे टच करता हुआ जाए।
तो ये है कि वेलोसिटी की डायरेक्शन हर जगह चेंज हो रही है। हाई फाई concept नहीं है यार, आसान है पूरा। Circular motion बहुत आसान है आपके 9th में तो, हालांकि 11th में है। अब देखो 11th में ना बहुत सारे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ये सारा दुनियादारी आ जाता है। मैंने सोचा था कि आपको मैं इतना हाई फाई बताऊं करके, लेकिन फिर मैं सोचा कि अननेसेसरी है, कोई मतलब ही नहीं है बताऊं अभी आपको बताने का। That's why मैंने उसको स्किप कर दिया एंड पूरा Ncert ओरिएंटेड मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखो ना, ये है ना Circular motion में ना क्या है टाइप्स ऑफ एक्सेलरेशन, कितने टाइप के एक्सेलरेशन इन्वॉल्व होते हैं Circular motion में। तो सिंपल सी बात देखो, 1 2 3 और एक टाइप का और आता है, वो आता है आपका एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। उसको मैंने अभी इसमें नहीं इंक्लूड किया क्योंकि मैंने आपको एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सब नहीं बताया ना, तो उससे भी मैंने हटा दिया है, उसको छोड़ो। आप तो, आपको तो केवल इतना जानना है कि CENTRIPETAL ACCELERATION होता है, Tangential acceleration होता है, एक Net acceleration होता है। अब ये सब क्या आप बोलोगे, आप बोलोगे भैया ये सब क्या है। तो देखो सिंपल सी बात, अगर कोई सर्कुलर ट्रैक पे ऐसे मूव कर रही है ना, ऐसे मूव कर रही है, तो जो सेंटर के टूवर्ड लगेगी एक्सेलरेशन, ऐसे ऐसे सेंटर के तरफ, टूवर्ड सेंटर के तरफ, उसको CENTRIPETAL ACCELERATION बोलते हैं। एंड ए सी से ए नीचे में सी, ए सी से डिनोट करते हैं। मतलब आप समझ गए ना, सिंपल सी बात है, कोई concept हाई फाई थोड़ी ना है। देखो जैसे कोई इस सर्कुलर ट्रैक पे मूव कर रही है तो इसको अंदर कोई, अंदर की तरफ जो एक्सेलरेशन लगेगी ना, इसको बोलते हैं ए सी, ए सेंट्रीपिटल। ये आपके बुक में नहीं दिया हुआ है, मैंने एडिशनल ऐड किया है। एंड दूसरी बात, जो दूसरा चीज़ है कि ये जो टेंजेंशियली लगती है ना, ये जैसे ये है, ये तो होगी आपकी सेंट्रीपिटल, ए सी लिख दिए। एंड जो इस तरफ लगती है, क्यों लगती कैसे है ये जानो यार, कैसे कैसे होता है इसका concept मत जाओ, उसको बहुत बताना पड़ेगा आपको। फिर यहाँ इधर से जो लगेगी ना तो ये ए टी हो जाएगी, ठीक है, ए टेंजेंशियल, ए टेंजेंशियल लग रही है, टेंजेंट जान रहे हो ना क्या होता है, ये ऐसा सर्कल एंड एक पॉइंट से जो टच करता हो जाए उसे टेंजेंट बोलता है। तो ए टेंजेंशियल एंड Net acceleration क्या होता है, देखो ए, ए, ए सेंट्रीपिटल एंड ये ए टेंजेंशियल, तो इसके बीच से जो ऐसा निकलेगा ना ये हो जाएगा ए नेट, दोनों का नेट। समझ गया ना, सिंपल सी बात है। ये सब वेक्टर वेक्टर में पढ़ोगे आप, ये तो आपके में है भी नहीं, लेकिन मैंने इसको जानबूझ के कम से कम आपको पता तो रहे कि कितने टाइप के एक्सेलरेशन होते हैं, that's why मैंने इसे इंक्लूड किया है। कोई जिक्र नहीं है आपके Ncert में इसी चीज़ का। A CENTRIPETAL ACCELERATION, Tangential acceleration, Net acceleration, कम से कम आपको कोई पूछे तो आपको बताते हैं तो बने कि ए सेंट्रीपिटल होता है, ए टेंजेंशियल होता है, एंड इनके बीच से जो निकले उसको बोलते हैं ए नेट। उम्मीद है आपको समझ आ ही गया होगा, ठीक है। अब इसके बाद देखो सिंपल सा चीज़ है, इसके बाद क्या चीज़ है, फॉर्मूला। अब फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला सिंपल सी बात, हम स्पीड निकालेंगे इससे। अब स्पीड का फॉर्मूला, आप स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है आप जानते हो, speed is equal to total distance travel upon total time. तो in case of Circular motion, अगर Circular motion में मैं अगर ये फॉर्मूला लगाना चाहूँ बच्चे तो क्या लगा दूंगा, speed is equal to total distance. Suppose that ये बॉडी यहाँ से मूव करना शुरू की एंड एक राउंड को कंसिडर करना यार, फिर से गई यहाँ पे आ गई। अब डिस्प्लेसमेंट लेने मत जान लग जाना, डिस्प्लेसमेंट का concept मैंने आपको अच्छे से बताया, लेकिन आपको लेना है टोटल डिस्टेंस, क्योंकि स्पीड निकाल रहे हो ना, स्पीड ही तो कांस्टेंट है यार, स्पीड कांस्टेंट, that's why हम लोग इसको कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, वेलोसिटी की मैग्नीट्यूड भले कांस्टेंट है लेकिन डायरेक्शन चेंज हो रही है, समझ रहे हो ना। तो मैग-, जैसे मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी बोलेगा ना तो स्पीड ही है, समझ जाना, ठीक है ना।
अगर किसी क्वेश्चन में लिखता है कि find the magnitude of velocity, तो सिंपल सी बात आपसे तो स्पीड ही पूछ रहा हो, लेकिन आपको इसमें क्या करना है, आपको सीधे सी बात इसमें स्पीड निकालना है कि ये अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ पे मूव कर रही है तो उसकी स्पीड क्या होगी। तो सिंपल सी बात आपको क्या करना है, ये यहाँ से स्टार्ट की, यहाँ पे वापस आ गई, तो आप सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल तो जानते हो ना क्या होता है, क्या होता है, टू पाई आर होता है ये नहीं। अब मुझे हंसी आने लग गया, देखो टू पाई आर होता है सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल, इतना आसान आसान concept है। एंड सपोज दैट यहाँ से मूव किया ऐसे उसी पॉइंट पे आ गया ना, तो एक राउंड लगाने में, एक राउंड ये तो ये इतना डिस्टेंस चल गया, वो टू पाई आर चला, एंड उतने चलने में, उतना डिस्टेंस चलने में उसको समय लगा टी, एक राउंड लगाने में टी समय लगा। तो सिंपल सी बात क्या करना है, speed is equal to two pi r, two pi r by T, यही आपका फॉर्मूला है बच्चे स्पीड का, बस इतना ही दिया हुआ है, ठीक है। एंड इसके बाद सिंपल सा वही concept है, देखो मान के चलो ना, देखो ये इधर ये क्या लगता है आपका टेंशन फोर्स लग रहा है, फोर्स वोर्स के बारे में अभी छोड़ो, अभी छोड़ो, अभी छोड़ो, सॉरी सॉरी सॉरी, हम लोग Kinematics पढ़ रहे हैं ना, हम अभी कैसे हो रहा है Motion उसके बारे में तो कुछ भी डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। तो अभी तो देख लो आपको कि इधर एक्सेलरेशन लग रहा है ए सी, एंड इधर एक्सेलरेशन लगेगा ए टी, एंड इधर फाइनली इधर एक्सेलरेशन लगेगा ए नेट, ठीक है। ए नेट की वजह से ये, ये इधर लगा रहा है, ये इधर लगा रहा है, ठीक है। तो ये क्या है ना, दोनों एक दूसरे को मतलब बराबर ऐसे मैनेज किए हुए हैं कि ये सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, ऐसे समझ रहे हो ना, ये ऐसे सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है। लेकिन मान के चलो यार, मान के चलो जस्ट थोड़ा देर के लिए तुम सोचो कि ये तो एकदम मैनेज किए हुए हैं ना एक दूसरे को, ये ए सेंट्रीपिटल एंड ये ए टेंजेंशियल एक दूसरे को मैनेज किए हुए हैं, तो दैट्स वाई ये जो है ना ये इसको ऐसे मतलब इस कारण से ये सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है। लेकिन अगर ये जो है ना ये बंदा है, बंदे को दिख गई इधर कोई बंदी, समझ जाओ, बंदे को दिख गई बंदी, बंदा हो गया इंटरेस्टेड। अब बंदा जब इंटरेस्टेड हो जाएगा तो ये क्या, ये इसको घुमाते रहेगा क्या, वो तो हो गया इंटरेस्टेड एंड वो कि घुमाना बंद कर देगा इसको। एंड जैसे ये घुमा रहा है ना तो घुमा के इसको छोड़ दिया। अब ये सपोज दैट यहीं पे बंदी है, अब ये तो अपने जल्दी जल्दी में इसको घुमा के घुमा रहा था, घुमा रहा था, घुमा रहा था, अपना खेल रहा था बच्चा, लेकिन जैसे ही बंदी को देखा, लेकिन ये बोल दिया इसको मैं छोड़ दूंगा बोला। अब ये जस्ट इसको छोड़ देगा ना तो ये क्या हुआ, ये जस्ट हैंड से छोड़ दिया। And suppose that, suppose that हो जाए ऐसा, ये ऐसे होगा ना, ये ऐसे आया। अब ये क्या है ना, इसके यहाँ तो एक्सेलरेशन बंद हो गई ना बच्चे, ये छोड़ दिया तो, एंड ये सर्कुलर पाथ पे मूव करेगा क्या, अभी भी नहीं मूव करेगा। अब ये मान के चलो ये ऐसे निकला यहाँ से, मतलब छूट गया इसके हाथ से, छूटा इसके मुंह पे आके डायरेक्ट लग गया, ठीक है। अब बंदी रोने लग गई एंड ये बंदी चली गई, सिंपल सी बात। तो ये क्या समझ में आया इससे आपको, अगर ये छोड़ देगा ना तो ये एक ऐसे पाथ पे मूव करने लगेगा, ठीक है, क्योंकि एक्सेलरेशन जो एक दूसरे को कैंसिल आउट, मतलब एक दूसरे को मैनेज किए हुए थे, वो का, उनका इफेक्ट कम हो गया, सिंपल सी बात। तो वही है ना कि ये है, ये जो आपका कोई भी स्टोन है, स्टोन को ऐसे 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 अपने आप को शक्तिमान समझ रहा है एंड इसको घुमा रहा है, ठीक है, और इसको ये छोड़ देगा तो ये स्ट्रेट लाइन में ऐसा मूव करेगा, क्या पता कहाँ जाएगा, मुझे भी नहीं पता कहाँ जाएगा ये, समझ गया ना। तो यही है यार, कुछ concept नहीं था, बस आपको स्पीड इज इक्वल्स टू क्या याद रखना है, speed is equals to two pi r, by T, ठीक है, समझ गया ना। टू पाई आर क्यों लिए, टू पाई आर था आपका सरकमफेरेंस एंड टी इसलिए लिए क्योंकि एक सर्कल मतलब एक राउंड लगाने के लिए उसको टी टाइम लगा। अब देखो सारा कुछ जो concept था ना वो ख़त्म हो गया एंड ये आपके एक्सरसाइज की जो लास्ट क्वेश्चन है ना वो है, ये ले आपकी एक्सरसाइज की लास्ट क्वेश्चन है, इसको मैं डिस्कस कर देता हूँ एंड ये आज का लास्ट ही क्वेश्चन है। Circular motion बहुत बेसिक दिया हुआ है एंड बहुत आसान भी है, ठीक है। अब क्या बोलता है, N R T N R sorry artificial satellite is moving in a circular orbit of radius इतना इतना, calculate its speed if it takes 24 hours to revolve around the earth. Simple सा concept है, कुछ रॉकेट साइंस इसमें भी नहीं है। सिंपल सा बोल कर रहा है जैसे ये सैटेलाइट है, ये कोई सैटेलाइट है एंड ये अपना अर्थ, ये अपने अर्थ के चारों ओर रिवॉल्व कर रही है, तो इस ये जो यहाँ से यहाँ तक की मतलब सैटेलाइट की जो ये रेडियस है ना, ये तो ऐसे पाथ पे रिवॉल्व करेगी, तो ये जो रेडियस दी हुई है four two two five zero kilometre, ये अपन को दी हुई है रेडियस, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की जो सैटेलाइट की रेडियस, ये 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 वेट अ सेकेंड, ये आपको दी हुई है, ये रेडियस दी हुई है, ठीक है, समझ गया ना। एंड ये रेडियस जब दी हुई है तो अपन को क्या बोल रहा है, कैलकुलेट इट्स स्पीड, और ये जो हमारा अर्थ के चारों ओर चक्कर लगा रही है, ठीक है, तो इफ़ ट्वेंटी फोर आवर्स लगते हैं इसको एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के लिए। सिंपल सी बात तो वही है ना, आपको क्या करना है, speed is equal to distance upon time. Distance तो क्या हो जाएगा, two pi r by T and two into twenty pi को ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख दिए एंड रेडियस तो दी ही हुई थी ना, तो इसको किलोमीटर में ही रखना है, यहाँ पे किलोमीटर, यहाँ किलोमीटर में रखना। अभी बता रहा हूँ क्यों किलोमीटर में रखना बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत बड़ी यूनिट, बहुत बड़ी वैल्यू आ जाएगी ऐसे में। ये किलोमीटर में रख दिए एंड देखो अब इसको ना ट्वेंटी फोर आवर ही मत रखे रहना यार, क्योंकि ना देखो अपन को ना जैसे सेक ऑफ सिंप्लिसिटी के लिए मतलब जितना कम वैल्यू आए वो हम चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे नीचे में ना जो ट्वेंटी फोर आवर है इसको सेकंड में चेंज कर देंगे। हम सेकंड में कैसे चेंज करेंगे, जैसे ट्वेंटी वन आवर है ना, एक आवर में कितना सेकंड होता है, सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकंड होता है, होता है कि नहीं यार, sixty second and sixty minute होता है, तो इतना सेकंड हो गया ना, सिंपल सी बात। फिर इसके बाद अगर ट्वेंटी फोर आवर में कितने सेकंड होंगे करना है, तो twenty four into sixty into sixty, simple सी बात, ये कर दिए। तो ये नीचे में तो देखो ऊपर में वेट अ सेकेंड, ऊपर में किलोमीटर है एंड नीचे में सेकंड है, ठीक है। किलोमीटर सेकंड ही निकालो यार, क्योंकि छोटी यूनिट आएगी इससे अच्छा, अच्छी खासी, ठीक है। अब सेकंड से और कम कर सकते हो क्या, मिली सेकंड में, ऐसा नहीं ना, सेकंड हम लोग पढ़े हैं तो सेकंड में ही करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका two into twenty two by seven into four two two five zero upon twenty four, इसको सेकंड में चेंज कर दिए, किलोमीटर में अभी भी है। एंड इसी को अगर आप two into twenty two into four two two five zero करोगे एंड सेवन नीचे आ जाएगा, तो seven into twenty four into sixty into sixty. अब इसको मैं होमवर्क दूंगा आपको, ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा एंड इसको अगर कट करोगे तो ट्वेल्व, इसको अगर आप कैंसिल करोगे ना तो ये इतना आ जाएगा three point zero seven kilometre per second. देखो किलोमीटर ऊपर किलोमीटर था एंड नीचे सेकेंड था, दैट्स वाई ये किलोमीटर पर सेकेंड इतना ये कैलकुलेशन करके देखना, बहुत आसान सा कैलकुलेशन होगा, थोड़ा तो लेकिन लेंथी जाएगा, लेकिन आपको, आपको कैलकुलेशन भी तो करनी है ना यार। तो ये क्या हो जाएगा, ये speed is equals to three point zero seven kilometre per second, मतलब एक सेकंड में three point zero seven kilometre चल रही है। सोचो एक सेकंड में three point zero seven kilometre, वो बहुत ज़्यादा वैल्यू है ना यार। तो यही है the speed of artificial satellite is equals to इतना three point zero seven kilometre per second, ठीक है। अब इसको एवरेज मत लेने लग जाना क्योंकि एक कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही होगी ना, ठीक है। तो एवरेज बोलो चाहे ये स्पीड बोलो, ये वही मतलब है। उम्मीद है आपको समझ। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन कंप्लीट एंड यही आपकी एक्सरसाइज में दी हुई थी क्वेश्चन जो अच्छी थी एंड डेफिनेटली और कोई क्वेश्चन है भी नहीं। तो मैं सोच रहा हूँ क्योंकि Circular motion से यही आपको फार्मूला देके क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि कोई concept दिया नहीं हुआ है। तो अब देखो, अब सिंपल सी बात ना, आपका ये चैप्टर कंप्लीट, ये चैप्टर जो है ना Motion चैप्टर आपका कंप्लीट, कंप्लीट मानो। और आपको Ncert के जो हलवा हलवा क्वेश्चन बचे हुए हैं वो तो आप कर ही सकते हो ना, जो दमदार दमदार प्रॉब्लम हो सकते थे, आपका concept बिल्डअप हो सकता था, सारा मैंने कर दिया है। एंड आप तो क्या करो, अब आप तो नोट्स बना लो, नोट्स बना लो एंड रिवाइज कर लो। एंड बता दूँ आपको इसके आगे आने, इसके बाद आने वाले जो चैप्टर्स हैं ना, जैसे एन एल एम है, एन एल एम मतलब कि Newton's law of motion, and इसके बाद है ग्रेविटेशन। ये दोनों ना लट्टू लट्टू चैप्टर हैं। ये, ये जो पहला चैप्टर था ना, इसमें मेरे को कई सारे आपको concept बताने थे, दैट्स वाई मुझे समय लगा इस पर। लेकिन ये एन एल एम है ना और ग्रेविटेशन है। एन एल एम में तो मैं आपको बता रहा हूँ पांच concept हैं केवल, एन एल एम में केवल पांच concept है। First law of Newton, Newton first law, Newton second law, Newton third law, and उसके बाद है आपका कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, उसके बाद केवल न्यूमेरिकल, कुछ नहीं है बच्चे उस चैप्टर में। एंड ग्रेविटेशन तो और भी बेसिक चैप्टर है, ग्रेविटेशन में केवल केपलर लॉ आपको एडिशनल बताना पड़ेगा, एंड ग्रेविटेशनल फोर्स होती क्या है ये सब बताना पड़ेगा। सिंपल सा concept मतलब वो है। फिर उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट टर्म का सिलेबस इतना ही है, उसके बाद जो आधी बच जाती है ना वो सेकंड टर्म में है। तो हम तो, आप तो क्या करो, आप तो फर्स्ट टर्म को ही मास्टर कर लो ना यार, उस समय टाइम मिलेगा तो डेफिनेटली वन मंथ में मैं तो आपका सिलेबस ख़त्म कर ही सकता हूँ ना, तो उस समय के लिए वेट करना, ठीक है। तो यही है। फिर अगर अभी मैं थोड़ा टेंथ के ऊपर भी फोकस करना चाह रहा हूँ, टेंथ के ऊपर भी मैं वीडियोस वगैरह डालूंगा, तो दैट्स वाई आप थोड़ा ये रहो, stay tuned रहो कि आपकी लेक्चर आएगी, डेफिनेटली आएगी, एंड आपका सिलेबस तो मैं ख़त्म करूँगा ही, फिजिक्स का तो करूँगा ही। देखो मैथ्स की ना जो आसान आसान चैप्टर है, अब मुझे आप करने बोलोगे, आसान आसान चैप्टर मैं स्किप करने का सोच रहा हूँ, ठीक है, अभी नहीं करूँगा उसको, क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है ना, तो आपकी जो बेस्ट बेस्ट चैप्टर हो ना, मैं वो चाह रहा हूँ कि उसको कंप्लीट कर दूँ, ठीक है, उसको कंप्लीट कर दूँ ताकि आप हैप्पी हैप्पी रह सको मस्त, ठीक है। तो आपकी फिजिक्स की तो आप तो खुशी मनाओ ना यार, आपके बर्डन कम हो रहे हैं, आपके बर्डन कम हो रहे हैं। आप देखो आपकी फिजिक्स की इतनी अच्छे वे में, इतने अच्छे वे में मैंने क्या कर दिया, कंप्लीट कर दिया, पहला चैप्टर कंप्लीट हो गया है, कंप्लीट हो गया है। अगर एडिशनल मेरे को Questions डाले हों, डालने होंगे दमदार दमदार, लेकिन सारे क्वेश्चन तो मैंने अच्छे अच्छे जो है ना वीडियोस वीडियोस में ही करा डाले हैं, बीच बीच में ही, ठीक है। अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपके ग्राफ से बन सकते थे, ग्राफ्स के लेवल के मैंने क्वेश्चन करा दिए हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराए हैं। वही मतलब है, मतलब यही बोलना चाह रहा हूँ मैं कि आपका जो है ना सिलेबस लगभग लगभग सिलेबस नहीं, ये चैप्टर लगभग लगभग नहीं ख़त्म हो ही गया। आप जाओ सारे क्वेश्चन वोश्चन लगाओ, नोट वोट बनाओ। अगर नोट वोट नहीं बनाए थे तो तुम इतने दिन तक कर क्या रहे थे, ठीक है। एंड यही है कि आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो। कई बच्चे को देखो, कई बच्चे ऐड हो रहे हैं, देखो थर्टी सेवन मेंबर्स ऑलरेडी हो चुके हैं, अब थर्टी सेवन मेंबर हो चुके हैं। तो ये है मेरा टेलीग्राम ग्रुप की link, H T T P S T me Mayank sir, ठीक है। ये स्लैश स्लैश कॉमा वोमा देख लेना, वन एट टू थ्री। अब यही है, ऐसा कुछ दिखता है, ऐसा इंटरफेस है इसका, ऐसा दिखता है मेरा। आज देखो, आज मतलब लेक्चर ख़त्म हो गया, दैट्स वाई मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ठीक है, वरना ज़्यादा बात नहीं करता। लेकिन ये है ना, ये मेरी टेलीग्राम ग्रुप ली ग्रुप है, अगर आप इसमें ज्वाइन हो गए तो इससे आपका ही फ़ायदा है बच्चे। देखो मैंने सारे रेगुलर मैनर मैनर में आपके लिए वीडियो लेक्चर एंड जो पीडीएफ नोट्स है ना, इसमें मैंने शेयर कर रखे हैं, तो आपको इधर उधर जाना नहीं है, ठीक है। आपको पीडीएफ नोट देखने हैं, तुरंत तुरंत रिवाइज करना है एंड उसके बाद आपको क्या करना है, अपना concept बिल्ड कर लेना है। एंड concept बिल्ड हो जाएगा उसके बाद तो मज़े ही मज़े, क्योंकि concept अगर आने लग गया तो आप तो दुनिया के राजा हो बच्चे, ठीक है, आपको मज़ा आने लगेगा। और बताओ मतलब कैसे चल रहा है आपका पढ़ाई वढ़ाई? देखो मैंने अपना यूट्यूब चैनल कब शुरू किया था बताऊँ, मैं ट्वेंटी एट को मैंने पहली वीडियो डाली थी यूट्यूब पे अपनी, एंड यूट्यूब पे आ-, और आज है, आज लगभग आपका हो गया बारह तारीख, ट्वेल्व मई है आज, तो अप्रॉक्स आप समझ जाओ कितने दिन हो गए मुझे, ट्वेंटी एट इधर के ट्वेल्व एंड वहाँ के दो, समझ रहे हो ना, ट्वेल्व प्लस टू, तो ट्वेल्व प्लस टू मतलब मेरे को यूट्यूब चैनल स्टार्ट किए लगभग फोर्टीन डेज़ हुए हैं, तो फोर्टीन डेज़ हुए हैं, तो आप ये समझ जाओ कि फोर्टीन डेज़ में मैंने आपका बहुत बड़ा पोर्शन ख़त्म कर दिया, बहुत बड़ा पोर्शन ख़त्म कर दिया मैंने। लेकिन कुछ दूसरे दूसरे एडिशनल लेक्चर भी डाले ना यार, दैट्स वाई इतना टाइम लगे। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि आपका जो ये है फिजिक्स का सिलेबस अब मैं भगाना चाहूँ तो मैं आपको बता दूँ, मैं अगले पाँच दिन में भी आपकी सिलेबस पूरे ख़त्म कर सकता हूँ, क्योंकि ये सबसे बड़ी यूनिट थी। इसके बाद एन एल एम और ग्रेविटेशन ख़त्म करने में मुझे ज़्यादा समय नहीं लगने वाला, सिंपल सी बात समझ जाओ, मुझे ज़्यादा समझ में नहीं, ज़्यादा समय नहीं लगने वाला। मैं चाहूँ तो आओ मुश्किल से पाँच दिन में भी आपकी सिलेबस ख़त्म कर सकता हूँ, लेकिन मैं आपको टाइम दूंगा अभी डेफिनेटली, क्योंकि चैप्टर ख़त्म हुआ है, नोट वगैरह बनाओ, एक दो दिन का समय दूंगा आपको, एक दो दिन बाद, लेकिन फिर से रेगुलर मैनर में एकदम ज़्यादा ज़्यादा लेक्चर आनी शुरू हो जाएंगी। एंड आपको डेफिनेटली मैं बोल रहा हूँ, आपको ट्वेंटी थर्ड से पहले, मतलब सॉरी ट्वेंटी थर्ड से पहले तो आपका पूरा फिजिक्स सिलेबस मैं ख़त्म कर दूंगा। एंड ये मेरी गारंटी है, मैं जो बोलता हूँ वो करता भी हूँ बच्चे। आपका फर्स्ट टर्म का सिलेबस, फर्स्ट टर्म का सिलेबस मतलब कि देखो ग्रेविटेशन तक बोल रहा हूँ मैं, ग्रेविटेशन तक, एंड उसके बाद अगर एडिशनल, एडिशनल ऐड होता है तो मैं नहीं कर सकता, ग्रेविटेशन तक तो मैं आपकी सिलेबस जो है ना ख़त्म कर ही दूंगा, ठीक है। तो यही है, अच्छे से रहो, ठीक है। लास्ट वही है, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपको वीडियो तो डेफिनेटली पसंद आया ही होगा तो इसको लाइक कर दो एंड सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन वगैरह मिलती रहेगी, ठीक है। घर में मज़ा वज़ा करो यार, ठीक है, लॉकडाउन है, घर में मज़ा वज़ा करो। एंड गर्मी भी आ गया है तो अपने हेल्थ का केयर करो, स्पेशली अपने हेल्थ का ख्याल रखो। हेल्थ का ख्याल रखोगे तो क्या है ना, बहुत अच्छा होगा, सब चीज़ अच्छा होगा। हेल्थ का केयर करो अपना, अपने जो आसपास की इन्वायरमेंट है ना उसको एकदम क्लीन रखो। डेली अगर आपको हो सकता है तो आप मेडिटेशन वगैरह करो, मेडिटेशन वगैरह बहुत बेनिफिशियल होती हैं। एंड मैं आपको बता दूं कि मैं आपके लिए NTSE जो है ना कुछ कुछ ऐसे strategy वाले वीडियो भी डालूंगा। NTSE तो अलग चीज़ है, कुछ strategy क्या चीज़ आपको, आपके जो एज है ना, आपकी एज जो है, एज आपकी एज में ना, ये जो एज है ना, ये एकदम फ्लक्चुएटिंग माइंड होता है इस समय। सीरियसली बता रहा हूँ, अपन जब 9th में थे तो हमारा माइंड भी ना तिगड़मबाजी किया करता था, इधर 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 10 तरफ भटकते रहता था। तो मैं क्या करूँगा ना, एक आपके लिए strategy वाली वीडियो डालूंगा। strategy मतलब कि आपको अभी क्या क्या चीज़ नहीं करनी है एंड क्या क्या चीज़ करनी है इसके बारे में। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डेफिनेटली बताना, मैं डालूंगा इसको ज़रूर। लेकिन अब ये देखते हैं। देखो।